थर्ड क्वेश्चन देखिए कि 6 सेंटीमीटर की दूरी पर अवस्थित दो बिंदुओं ए एवं बी पर दो आवेश दो माइक्रोकुलाम तथा माइनस दो माइक्रोकुलाम रखे हैं। निकाय के समविभव पृष्ठ की पहचान कीजिए। इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या है? देखिए हमें यहाँ पर दो बिंदु बता रखे हैं, एक बिंदु ए है, दूसरा बिंदु बी है, और दोनों जो बिंदु हैं उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो है छः सेंटीमीटर। डिस्टेंस हमें कितनी दे रखी है? छः सेंटीमीटर हमें बता रखा है। ए बी हमें छः सेंटीमीटर बता रखा है। ए के ऊपर प्लस में दो माइक्रोकुलाम का आवेश है, बी पर माइनस दो माइक्रोकुलाम का आवेश है। तो देखिए विद्यार्थियों, आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि एक समविभव पृष्ठ की हमें पहचान करनी है। समविभव पृष्ठ का मतलब हो गया कि एक ऐसे पृष्ठ का हमें खोज करनी है जिस पर विभव का मान एक समान रहे। तो देखिए दोनों आवेशों को मिलाने वाला, मिलाने वाली रेखा के ऊपर से गुजरने वाला ऐसा कोई पृष्ठ हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए इनके दोनों आवेशों के मध्य बिंदु पर, मतलब बिंदु ए से तीन सेंटीमीटर दूरी पर एक ऐसा इसके लंबवत पृष्ठ होगा जिस पर जो विद्युत विभव है वो विद्युत विभव है वो जीरो होगा। तो देखो ये मैंने एक पृष्ठ का निर्माण यहाँ पर किया है जो कि यहाँ से होकर गुजर रहा है, इनके मध्य बिंदु से होकर गुजर रहा है। इस तरीके से एक पृष्ठ है। तो इस पृष्ठ के ऊपर जो विभव होता है वो शून्य होगा। क्यों होगा शून्य? क्योंकि इस धनात्मक आवेश के कारण से यहाँ पर धन विभव, ऋणात्मक आवेश के कारण से ऋण, ऋण विभव, दोनों आवेशों के कारण से उत्पन्न विभव परिमाण समान होगा, दूरी इनकी समान है। देखो यहाँ से ए ओ और बी ओ ये दोनों समान है, इनको हम आर कंसीडर कर लें। जो ए वाला चार्ज है धनावेश है, बी वाला चार्ज ऋणावेश है, तो एक के कारण से धन विभव क्रिएट होगा, दूसरे के कारण से ऋण विभव उत्पन्न होगा। तो ये क्लियर हो गया। तो इसके ऊपर विभव, ये एक जो पृष्ठ है यह है समविभव पृष्ठ। कैसा पृष्ठ है? समविभव पृष्ठ है। और इस समविभव पृष्ठ पर विभव की जो वैल्यू है वो जीरो है। विभव का मान कितना है? जीरो। हमें इस पृष्ठ के ऊपर इसके सेकंड पार्ट में ये भी पूछा है कि इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी। तो ये यहाँ पर एक विद्युत द्विध्रुव की भांति काम कर रहा है और ये जो पृष्ठ है वो विद्युत द्विध्रुव का निरक्षीय तल कहलाता है। कौन सा तल है? निरक्षीय तल। और निरक्षीय तल पर हम ये जानते हैं कि विद्युत क्षेत्र निरक्षीय तल के लंबवत होगा, इधर विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी, धनावेश से ऋणावेश की ओर होगी, धनावेश से ऋणावेश की ओर विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन होगी, ऋणावेश की ओर। क्लियर? तो विद्युत क्षेत्र की दिशा इस पृष्ठ के ऊपर प्रत्येक बिंदु पर इसी डायरेक्शन में ही होगी, जबकि विभव इसके पृष्ठ के ऊपर क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो ये था थर्ड क्वेश्चन।